सर, हम apni kaksha mein top kaise karen? Sir, हम apni kaksha mein pratham sthan kaise laen? देखिए, एक छात्र ने मुझसे कमेंट किया है, यह उनका जो है कि बहुत अच्छा प्रश्न है, बढ़िया प्रश्न लगा हमें। तो देखिए, सबसे पहले तो आपको यह ध्यान देना होगा कि आपके स्कूल में कौन सा छात्र टॉपर है, उसको पहले आपको देखना चाहिए एक बार। देखिए, वो खाना भी खाएगा, जैसे आप खाना खाते हैं वैसे वो भी खाना खाता है, जैसे आप पानी पीते हैं वैसे वह भी पानी पीता है, जैसे आप सोते हैं वह भी वैसे सोता है। मतलब जो जो काम जैसे जैसे आप करते हैं वो वो काम वैसे वैसे करता है। लेकिन वो पढ़ाई को थोड़ा सीरियस लेके करता है, लेकिन आप क्या करते हैं, पढ़ाई को सीरियस लेके नहीं करते हैं। देखिए, टॉपर जो छात्र रहता है वह खेलने जाएगा तब भी उसके दिमाग में देखेंगे तो पढ़ाई से संबंधित कुछ ना कुछ प्रश्न चलते रहेंगे। अभी आप अभी आप देखिए चले जाएंगे, ये सब छोड़िए, सब फालतू बातें हैं, आपको हमें शुरू से, से समझाना चाहता हूँ। देखिए, शुरू में क्या होता है, लड़का टॉप कभी कर, कब करता है, जब वह अपने गरीबी को देखा हो या फिर उसने बहुत से ठोकरों को देखा हो, उसे बहुत सा ठोकर लगा हो। जैसे कोई किसी के बात को अपने दिल पर ले लेता है। टॉप करने के देखिए बहुत सारे कारण हो सकते हैं। अब आप लोग सोच रहे हैं कि क्या गरीब ही टॉप टॉप करता है? नहीं, पैसे वाला भी आदमी टॉप करता है। वह कैसे करता है ये भी देखिए समझ लीजिए। वह ऐसे टॉप करता है कि वह बचपन से ही उसके माता-पिता जो है कि अच्छी स्कूल में शिक्षा उसे दिलवाते हैं, अपना थोड़ा सा पैसा इन्वेस्ट करते हैं और उसको अच्छी से अच्छी शिक्षा जो है कि दिलाने की कोशिश करते हैं। और उसके लिए बचपन की पढ़ाई जो रहती है वह थोड़ी टॉप लेवल की रहती है। वो बचपन से ही अच्छे से पढ़ाई करता है, उसका पूरा ध्यान, उसका जो है कि पूरा ध्यान अपने पढ़ाई पर रहता है। और एक गरीब का लड़का टॉप कब करता है, जब वह भी पूरा ध्यान ध्यान अपना जो है कि पढ़ाई पर ही लगाएगा। गरीब के लड़के को देखोगे क्या करते हैं, उनके ऊपर बहुत सारे बहुत सारे उनके ऊपर बोझ रहता है। देखिए, वो पढ़ाई भी करेंगे, अपने माता-पिता का काम में हाथ भी बटाएंगे और जो जो वो करेंगे वो वो ये भी करेंगे। लेकिन इन लोगों के ऊपर बोझ बहुत रहता है। जो कम पैसे वाले रहते हैं ना, उन लोगों को देखिए बहुत सी समस्याएं रहती हैं उनके घर पे। जो पैसे वाले रहते हैं वो जल्दी टॉप करते हैं, मतलब ऐसी ऐसी बहुत सी कारण है। आपके पास भी देखिए थोड़ा बहुत दिमाग होगा, आप भी कुछ ना कुछ अपने माइंड से सोचेंगे कि टॉप वो क्यों करता है। तो देखिए, जब आप थोड़ा बहुत दिमाग लगाएंगे तो आप भी टॉप कर लेंगे, ठीक है। टॉप करना कोई बड़ी बात नहीं है।
बस अपनी समस्याओं समस्याओं का जो है आपको उनको उनका जो है कि सामना करना पड़ेगा आपको। अगर आप समस्याओं का अपने सामना सही तरीके से कर पाते हैं तो टॉप करना कोई भी बड़ी बात नहीं है। समझ गए आप? टॉप करना अपने स्कूल में, अपनी कक्षा में प्रथम स्थान लाना ये कोई बड़ी बात नहीं है। बस आप रेगुलर पढ़ाई करते रहें और पढ़ाई के साथ साथ खेल भी खेलें, लेकिन खेल खेलते समय भी आपको कुछ ना कुछ व्यवस्था करना होगा। उस समय भी आपको पढ़ना है। माता पिता के कामों में हाथ बटा रहे हैं तो उस समय भी आपको पढ़ाई से रिलेटिव कुछ ना कुछ प्रश्न ले लेने हैं, उनको अपने दिमाग में बैठा लेना है और उसको समझना है, पढ़ना है, रिपीट करना है। समझ रहे हैं आप? तो देखिए ऐसी ऐसी बहुत सी बहुत सी बातों को आपको समझना पड़ेगा। हर एक कदम सोच समझ कर चलना पड़ेगा। हर एक चाल आपको पढ़ाई से संबंधित सोच समझ कर चलना चाहिए। क्या होता है कि बहुत से छात्र एडमिशन करवा लिए, अब एडमिशन करवा के स्कूल ना जा कर के वह फालतू बच्चों के साथ खेलते कूदते हैं, घूमते फिरते हैं, इन सभी में वह अपना जो है कि बहुत टाइम ख़राब करते हैं। तो देखिए ये भी आपको ध्यान में रखना होगा कि आप जब एडमिशन करवा लिए हैं तो आपको अपने स्कूल में रेगुलर जाना है और रेगुलर के साथ साथ जो जो आपको स्कूल में जो जो आपको काम मिलता है उसको घर पर आ कर के अपने कामों को अच्छे से करना है कि मतलब कोई भी काम, कोई भी ऐसा ऐसा चीज़ आपको छोड़ना नहीं है जिसके कारण आपका नंबर कम आ सके। कोई भी सब्जेक्ट आपको नहीं कि देखिए हिंदी क्या है, सरल सब्जेक्ट है, तो बहुत से छात्र हिंदी में पूरा ध्यान लगा देंगे, पूरा खाली हिंदी ही पढ़ेंगे। अब इंग्लिश को कौन पढ़ेगा, मैथ को कौन पढ़ेगा, और भी तो छः सब्जेक्ट हैं, उन्हें कौन पढ़ेगा। देखिए सभी में आपको बराबर बराबर ध्यान लगाना होगा, तभी आप देखिए प्रथम स्थान आ सकते हैं। समझ रहे हैं? ऐसा नहीं है कि हिंदी में जो है कि हम सौ में सौ ला दिए, हिंदी में हम सौ में सौ लगा दिए और गणित में हम पचास नंबर भी नहीं ला पाए, तब आप कैसे टॉप करेंगे? तो देखिए जितना ध्यान आप हिंदी में दे रहे हैं उतना ध्यान गणित में दीजिए और विज्ञान में भी दीजिए। मतलब जितने भी सब सब्जेक्ट हैं, जितना ध्यान आप इन सभी विषयों में दे रहे हैं उनमें भी उतना उतना ही ध्यान दीजिए और पढ़ाई अच्छे से कीजिए और टॉप भी अच्छे से कीजिए। ठीक है, अगर आप टॉप करते हैं तो आपका देखिए आपके घर के आसपास आपका नाम होता है, आपका आपके माता पिता जो कि सम्मान के नज़र से जो है कि देखे जाते हैं कि इनके बच्चे ने टॉप कर लिया है। और देखिए बहुत से कारण हैं, तो तो देखिए आपको टॉप करना ही करना है। अगर आप इस वीडियो को देखे हैं तो आप इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीखिए। और जो अभी तो देखिए गर्मी का सीज़न है, गर्मी का समय है, बहुत से छात्र एडमिशन करवा करके खेल रहे होंगे, कूद रहे होंगे। देखिए खेलने कूदने के लिए हम मना नहीं कर रहे हैं, खेलने कूदने के लिए कोई भी शिक्षक आपको मना नहीं करेगा, कोई भी टीचर आपको मना नहीं करेगा, लेकिन खेल के साथ साथ आपको पढ़ाई में थोड़ा सा ज़्यादा एडवांस होना पड़ेगा। समझ रहे हैं? आई होप कि आपको इन सभी बातों से कुछ ना कुछ समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आता है तो फिर आप अपने उन दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जो कि टॉप करना चाहते हैं, प्रथम स्थान आना चाहते हैं। तो छात्रों, अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।